आपका स्वागत है सब की बात सच के साथ तो चलिए रुख करते हैं आज की प्रमुखबर पर कोलकाता रेप मडर की घटना के बाद यूपी में अलर्ट अस्पताल में अब बेना पैचान पत्र नहीं रुख सकेंगे तीमारदार कोलकाता के आरजी कर अस्पताल में ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप मडर की घटना के बाद अब यूपी के अस्पताल भी अलर्ट मोड पर हैं स्वास्विभाग ने राजी के अस्पतालों को दिशा निर्देश जारी किये हैं सुप्रिम कोर्ट के आदेश की तहर उपमुख की चिकित सालियों में अमूमन ऐसे लोगों को देखा जाता है जिनका रोगी अस्पताल में भड़ती नहीं है वे सिर्फ रात्री विश्राम के लिए अस्पतालों में रुक जाते हैं ऐसे लोगों के विरुद्ध कारवाहे की जाए वार्ड आईसी यू रेस्टिंग रूम एमर्जेंसी वार्ड आई पीडी विभाग में रात्री प्रवेश के लिए तीमारदारों को प्रवेश पत्र निर्गत किये जाएं शुरक्षा विवस्था सुध्रन की जाए उन्होंने कहा कि यदि अस्पताल परिशर में डॉक्टर रत्वात चिकित साय कर्मचारियों के साथ हिंसा होती है तो अस्पताल के इंचार्ज या उनके द्वारा अधिकरत व्यक्ति द्वारा एफाइयर कराई जाएगे इसे संस्थागत एफाइयर कहा जाएगा इसकी रुपोर्ट का कार अस्पताल द्वारा किया जाएगा ना की प्रभावित व्यक्ति द्वारा उन् रात्री में समुचित प्रकास विवस्ता की जाए ताकि अंधिरे का फाइदा उठाकर कोई असमाजिकत्व अंदर ना सके रात्री की समय में चिकत साले परिशर में सुरक्षा हेतु सुरक्षा दिकार्यों द्वारा और चक निरिक्षिन किया जाए रात्री में अस्पताल परिशर में सोने वाले तीमारदारों से समय समय पर पूश्ताच की जाए कंट्रोल रूम 24 घंटे एक्टिव उपमुक्यमंती प्रजिस पाठाक ने निर्देश दिये हैं कि चिकत साले परिशर में 24 घंटे सुरक्षा हेतु कंट्रोल रूम को क्रियाशिल किया जाए कंट्रोल रूम में आविश्चक शुरक्षा कर्म की तैनात रहें अस्पताल परिश्रों की सुरक्षा बढ़ानी के लिए सेवा निवरत सेना की जवानों की भरती की जाए चिकत साले के नजदीक पुलिस्थानों के साथ समनवे तधनेमित रूप से समवाद इस्थापित किया जाए इस्टाफ का पुलिस वेरिफिकेशन ज चाहिए एस्पताल में ठेका एवं आउट्सोर्सिंग स्टाफ का पुलिस सत्यापन अवश्य कराए जाए खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ तब तक के लिए नमशकार हो देखते रहिए सीजी नियूस प्लस टुटी फॉर